सब्सक्राइब तो माई चैनल और प्रेस दे बेल आइकाउन फॉर मॉर वीडियो और अपडेट्स हलो फ्रेंड्स मेरा नाम है नीरज और वेलकम टू मैं यूटूब चैनल बियर्ट गाय नीरज तो आज हम बात करेंगे कि कैसे आप अपने विंडो 10 को reset कर सकते हैं तो उसके लिए आपको करना क्या होगा सबसे पहले तो आपको अपने search बार में जाना है और यहाँ पर आपको search करना है Windows Settings Windows Update Settings को आपको open करना है उसको आप open करेंगे तो आपके पास काफी सारे options आजेंगे आप देखेंगे इसे left side में आ रहा है तो आपको जाना है recovery option में recovery option में जाएंगे आप तो इसमें 2 option आते हैं एक तो reset this PC if your PC isn't running well resetting it might help this let you choose to keep your personal file and remove them and then reinstall window अगर आप इसपे click करते हैं तो आप अपने PC को reset कर सकते हैं इसमें 2 या 3 options आएंगे तो हम देख लेते हैं कुनकों से option आते हैं पहला option आता है कि keep my files अगर आप अपनी files को system में रखना चाते हैं और यह जो reset होता है window तो आपकी file system में रहेंगी loss नहीं होगा और second option है कि आप remove everything अगर आपका जितने भी software से हैं आपकी files हैं कोई भी photos या videos हैं वो सब remove हो जाएंगी आपके system से और यह PC आपका reset हो जाएगा third option है कि restore factory settings इसमें क्या होगा कि आपका जितने भी personal files, apps or settings है सब reinstall हो जाएगी window में तो आप इन तीनों में से जो भी option आप चाते हैं वो आप click करके आपको next करना है और यह फिर window आपकी reset आगे process हो जाएगा एक और इसमें option आता है यह advance setup का इसमें क्या होता है कि आपके पास अगर USB में या DVD में कोई भी आपके पास window 10 का setup होता है तो आपको वो साथ में इसके attach करना होगा तो उसके बाद में आपको restart now पे click करना है तो वो boot होता है वहीं USB या DVD से so I prefer कि आप अपना जो PC अगर reset करना चाते हैं आपका window 10 का जो laptop है बहुत जादा slow चल रहा है तो आप जो first वाला option है उसके क्लिक करके अपना window reset कर सकते हैं अभी मैंने recently अपना window 10 laptop को reset किया है और reset करने के बाद में मैंने second option इसमें चूज किया था कि remove all your files उसके बाद में मेरा जो window है बहुत अथी चल रही है बहुत smoothly चल रही है so friends मैं आपको suggest करूँगा कि आप यही वाला option prefer करे और मैं चाहूँगा कि आप मेरे साथ चैनल को subscribe कीजिए like कीजिए comment कीजिए मैं हर तरह की videos upload करता हूँ तो definitely I will help you thank you so much